हलो स्टूडेंट्स वैलकम तू मैं रुपाली वर्मा आज हम क्या पड़ेंगे आज हम पड़ेंगे अपनी क्लास 12 की हिंदी बुक आरोह भाग 2 का सात्मा अध्याए सात्मा अध्याए एक कविता है जो लिखे थे सूरिकांत त्रिपाठी जी द्वारा शूरिकांत त्रिपा है तो प्रक्ति में पूरी तरह क्रांतिकारी परिवर्तन आते हैं यह चीज़ें हमने सभी ने देखी है जब गर्मी से तप रही होती है धर्ती और बादल उस पे जब पानी बसाता है तो सब कुछ हरा भरा हो जाता है पशु पक्षी मनुष्र सभी के अंदर चेंज आते हैं तो एक एकदम से परिद्रश्ट जो बदलता है वो क्रांतिकारी परिद्रश्ट होता है क्रांति मतलब एकदम से बहुत जादा तेजी से कोई चीज़ का बदलाव हो जाना तो वही चीज़ प पर गहे जो परिशान है उच्च लोगों से जो अमीर लोगों से परिशान है उनकी तरफ इशारा करते हुए उनके जीवन में करांती लाते हुए चीजों को दर्शाया है पढ़ते हैं सबसे पहले कविता पढ़ेंगे फिर उनके अर्थों को समझेंगे फिर प्रसंग और व् कि प्लावित माया यह तेरी रड़तरी भरी आकांशाओं से घन भेरी गरजन से सजग सुप्त अंकुर उर्मे प्रतवी के आशाओं से नवजीवन की उंचा करशिर ताक रहे हैं ए विपलव के बादल अब सबसे पहले आप समझ लीजली विपलव क्या मतलब है आपका विपल के बादलब कि एक क्रांथी कि तो आप यहां पर आपको समन्झ में आ गया विपलाव का मतलब क्रांथी तो जहां हमं overlapping प्लाव आप उसको कर लिजेगा कि यह क्रांथी मतलब चेंज लाने की बात हो रही है इसां तिरती है समीर सागर पर यानि की सागर सागर मतलब समुध् और इनकी वज़ा से होता है सागर में हलचल होती है हवाउं की वज़े से ही तो सागर में लहरे ऊठती है तो वही चीज इन्हों में भी सुक और दुख अस्थिर है यानि क्या बोलें अस्थिर सुक पर दुख की छाया कि सुक अस्थिर है मगर दुख की छाया हमेशा बनी रहती सुक तो आता है और चला जाता है और दुख जो वो किसी ना किसी रूप में हर समय हमारे उपर व्यापती ही रहता है जग में दग्द्र हिदय पर निर्दय विपलव की प्लावित माया अब जग इस पूरे संसार का हिर्दय जो है वो जल रहा है अब यहां पर सबसे पहले समझे कि गर्मी से जल रहा है आप यह समझ लिए प किस चीज से जलेगा गर्मी से जल रहा है निर्दय निर्दय विपलव की प्लावित छाया और तुम क्या कर दो तुम जो निर्दय क्रांती है अर्थात जो बादलों की जो क्रांती है वर्षा की जो क्रांती है वो ले आओ और इस प्रलय रूपी गर्मी को बहा कर ले जाओ प्लावित मतलब बहा के ले जो माया मतलब गर्मी अब इसके पीछे चिपी हुई बात को क्या बोल रहे हैं कि इस पूरे संसार में सभी जितने लोग हैं वो दुखी हैं उस पे तुम ऐसा कुछ करो जिससे इन सभी दुखी लोगों की जितनी भी दुख तकलीफ है उसको तु क्रांती के जरीए उनके दुखों को प्रहेंकाली जो दुख है उसको तुम बहा कर लेकर चले जाओ यह तेरी रड़तरी अब यह रड़तरी मतलब युद्ध की नौका रड़ मतलब युद्ध तरी मतलब नौका यह तेरी रड़तरी भरी आकांशाओं से जो तुम्हारी य खुशिया आती अब ये किसानों दोठी नॉत बादलोंब के बरसने से हर किसी को कहीं न कहीं खुशी ही मिलती है तो वही चीज उनोंने बोला कि तुम इस युद्ध रोपी नौका को ले करो, अर्था तो तुम अपनी बारिश को ऐसे ले कर आओ, जैसे युद्ध हो चुरू होता है, ऐसी बारिश करो, और ये तुमारी नौका जो है ये आकानशाओं से भरी, क्योंकि सब को कुछ ना कुछ चाहिए होता है, उसी तरीक और तुम्हारे बादलों की गर्जन से जब बादल आने से तो वही तुम्हारे बादलों के गर्जन से जो है वो धर्ती में जा दिया है ना उर में प्रत्वी के आशाओं से नव जीवन की उचा कर सिर्थाक रहे हैं ये विपलव के बादल तो अब यहाँ पर क्या बोल रहे ह कि तुम्हारा जो गर्जन होता है घर गादलों में जो तुम्हारा गर्जन होता है उस गर्जन से प्रत्वी के हिरदय में यानि प्रत्वी की कहीं गहराई में कोई अंकुर फूरता है यानि जब पानी पढ़ता है तो कहीं कोई बीज सुप्त वस्था में होता है तो जैसे ही उसमें पानी पढ़ता है उसमें जीवन आ जाता है और कुछ दिन में उसमें पेड़ निकल आता है तो वही उन्होंने बोला कि तुम्हारे इस गरजन से वो जो सुप्त धर्ती के अंदर जो बीज होता है उसमें हरकम मच जाती है उसे उम्मीद जाग जाती है कि वो जल्दी ह बाहर निकल आएगा तो उसमें आशाएं आशाएं आजाती हैं कि उसे नया जीवन मिलेगा और वह सिर उचा करके बाहर की ओर ताकेगा ए बिपलव के बादल मतलब एक रांतिकारी बादल तुम ऐसा परस जाओ तो अब यह जो इन्होंने बताया यह एक अंकुर के माध्यम से बताया यानि कि एक बीज जो है प्रत्वी के अंदर जो छिपा होता है तो वही उन्होंने इसको दूसरे माध्यम से हम अगर समझेंगे तो क्या है इसके मतलब कि जो सूरिकान त्रिपाठी निराला जी बोल रहे हैं कि उस कोई भी अगर आपके अंदर कोई भी ऐसा क्रा का अंशाय होती हैं बदलाव को लेकर वो सभी बाहर आ जाती है तो इस तरीके से यह पहले चंद की व्याख्या कंप्लीट हुई तो अब इसका हम प्रसंग करेंगे और व्याख्या करेंगे प्रस्तुत का वियांश हमारी पाठ पुस्तक आरो भाग दो में संकलित कविता ब बुला रहें कि आपके आने से जो चेंज आते हैं आईए आवाहन मतलब बादलों को बुलाने के लिए फिर है व्याख्या कभी बादल को संबोधित करते हुए कहता है हे कांतिदत रूपी बादल तुम आकाश में ऐसे मंडराते रहते हो जैसे पवन रूपी सागर पे कोई नौका तैरती रहती है उसी प्रकार जैसे अस्थर सुख पर दुख की छाया मंडराती रहती है मतलब जैसे समुद्र के ऊपर हवा चलती है उसी तरीके से हमारे जीवन में सुख और दुख हमेशा तैरता ही रहता है सुख हवा के समान चंचल है तथा अस्था यह कुछ समय के लिए आता है और चला जाता है बादल संसार में जले हुए हिदय पर निर्दई प्रेलेंकारी रूपी ये माया के रूप में हमेशा इस्थर रहता है मतलब बादल हमेशा कुछ न कुछ चेंजे लेकर आते हैं प्रत्वी पर बादलों की युद्ध रूपी नौका में आम आदमी की इच्छाएं भरी हुई रहती है मतलब बादल आता है तो आम आदमी हर अप हर आदमी के दिल में अलग-णलग आशाएं होती है किसान को अगरकित के लिए यह पानी मिलता है तो जानवरों के लिए प्यास बुझती है। पेड़ों के लिए वहाँ पर कैते हैं सब नवजीवन मिलता है। धर्ती जो जल रही होती है उसको शानती मिलती है और आम आदमी को गर्मी से चुट्टी कभी कहता है हे बादल तेरी भारी भरकम गर्जना से धर्ती के गर्ब में सोई हुए अंकर सजग हो जाते हैं अर्थात कमजोर एवं निश्क्री वेक्ती भी संगर्ष के लिए तयार हो जाते हैं हे बिपलो के बादल ये अंकर नए जीवन की आशा में सिर उठाकर तुझे ताक रहे हैं अर्थात शोभितों के मन में भी अपने उद्धार की आशा अप फट पड़ी है बतलब आओ बादल तुम्हारा इंतजार सभी कर रहे हैं आगे की पंक्तियां फिर फिर बार बार गर्जन वर्षन है मूसलाधार हिदय थाम लेता संसार सुनसुन गोर वज्रहुंकार अशनी पात से शापित उन्नत शत शत वीर चत विचत हत अचल शरीर गगन स्परशी स्परधा दीर हसते हैं छोटे पौधे लगुभार अब यहाँ पर इन्होंने क्या बुलाया कि बादल आओ क्या कह रहे हैं फिर से आओ बार बार गर्जो मतलब तुम आओ फिर से और बार बार गर्जो वर्षन है मूसलाधार और तुम बरसते जब हो खुब घंगोर हिदय थाम लेता है संसार जब तुम बहुत ज़्यादा बर्षा करते हो तो मारे डर के यह पूरा संसार अपना हिदय थाम लेता है खासतर से वो लोग जिनके पास खोने के लिए बहुत कुछ होता है तो मतलब जिनके पास मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा वर्षा होगी तो हमारा यह नश्ट हो जाएगा वो नश्ट हो जाएगा वो नश्ट हो जाएगा तो वो ऐसे लोग अपने दिल को थाम लेते हैं सुनसुन घोर वज्र हुंकार मतलब जो तुम वज्र जैसी हुंकार करते हैं मतलब गरजन होती है बिजली चमकती है तो जब बहुत जादा घंगोर घटा चार जाती है और खुब मुसलादार भारिश के आशार हो जाते हैं तो वो लोग अपने दिलों को थाम लेते हैं जिनक के पास बहुत वैभवव संपदा होती है क्योंकि उनको डर होता है कि उनका बहुत कुछ निश्ट हो जाये अशनी पाथ से शापित उननथ सच्चत वीर मतलब सब कुछ verse that वह सामीट यानि की वह डर डर जाते हैं जो उननट वीर यानि कि जो बहुत बड़े योद्धा हैं यानि कि तुम्हारे गर्जन से जो है वो बड़े बड़े योद्धा डर जाते हैं अर्थात तुम्हारे गर्जन से वो लोग डर जाते हैं जो बहुत वैभव संपन्ने हैं चत विचत हत अचल शरीर और तुम क्या करते हो जो छोट जो बड़े बड़े होते हैं बड़े बड़े योधाओं को तुम मार गिराते हो अर्थात उन बड़े बड़े वैभासाली को लोगों को तुम्हारी मुशलादार वारिश से जो है बहुत छती पहुचती हैं गगन इस परदी इस परदादीर और गगन को इस परश करने वाली इस पर्धा में लोग अपने धीर को खो बैठते हैं हसते हैं छोटे पौधे लगुबार और वो छोटे पौधे क्या तो है जब बहुत तेज हवा चलेगी तुफान आएगा तो बड़े बड़े पेड हवा आंधी में देखे गिर जाते मगर जो छोटे छोटे पौधे होते हैं उनको कुछ नहीं होता तो वही चीज़ उन्हों बताया है जब बहुत ज़ादा बर्शा होती है गर्जन होता है तुफान आते हैं तो वो जो बड़े बड़े लोग होते हैं वयभ охशाली संपनु उने उखड़ जाते क्यूंकि उनका बहुत कुछ नुक्सान हो जाता लेकिन जो चोटे लोग होते हैं गरीब लोग होते हैं उनके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं होता तो लेकी हसते हैं छोटे पौदे मतलब इन चोटे पौदे और वह शोप्त होके तुमको बार-बार बुलाते हैं खिल खिल कर बुलाते हैं क्योंकि इन इस निविराषकरी त्तति होती है इनमें ये छोटे ही बच जाते हैं और शोभित रहते हैं तो छोटे वेक्ती जो हैं वो इन करांती से अरता जब कोई भी करांती होती है तो क्या होता है उसमें सबसे जादा नुकसान जो वैभव साली संपन्न सारी लोग होते हैं उनको फरक पड़ता है चोटे लोगों को इसलिए नहीं फरक पड़ता क्योंकि जब भी क्रांती होगी कोई नो कोई बदलाव होगा उससे छोटे वर्ग को हमेशा फायदा होगा तो क्रांती अगर कुछ भी हुई तो बदलाव होगा और उससे छोटे वर्ग को फायदा होगा लिए अच्छा नहीं होता है आगे हैं काव्याश पूरी प्रसंग पूरी कविता का एक ही रहेगा व्याख्याएं अलग अलग रहेंगी प्रस्तुत काव्याश हमारी पार्ट पुस्तक आरो भाग दो में संकलित कविता बादल राक से उद्धत है इसके रचे तक महा कवी सू करते हो मुसलाधार भारिश करते हो तुम्हारी वज्र के समान भैंकर आवाज को सुंकर संसार अपना हिदय थाम लेता है अर्थात सभी भैबीत हो जाते हैं बिजली करने से आकाश की उचाईयों को छूने की इच्छा रखने वाले उचे परवत भी उसी प्रकार घायल हो जाते हैं जैसे रण छेत्र में वज्ज के प्रहार से बड़े बड़े वीर मित्यू को प्राप्त हो जाते हैं मतलब क्या है कि जो बड़े बड़े लोग हैं जब क्रांती कारी अक्रांती होती है तो उनको फरक परता वही दिया दूसे शब्दों में बड़े लोग या भू प्रित चोटे पौदे हसते हैं वे उस विनाश्क से जीवन प्राप्त करते हैं वे अपार हरयाली से प्रसन होकर हाथ लाकर तुझे बुलाते हैं विनाश्क के शोर से सदा चोटे प्राणियों को ही लाब मिलता है दूसरे शब्दों में क्रांती से निम्नवा दलितवर को अपने अधिकार ही प्राप्त होते हैं आगे की कविता देखेंगे अट्टिक अट्टा लिका नहीं रे आतंक भवन सदा पंक पर ही होता जल विपलव प्लावन छुब्द प्रफुल प्रफुल जलज से सदा छलकता नीर रोग शोक में भी हसता है शैशव का सुकुमार शरीर रुद्रकोश है छुब्द तोश है अंगना अंगम से लिप्टे भी आतंक अंक पर काप रहे हैं धनी वजगरजन से बादल तरस्त नयन मुखधाप रहे हैं अब इसमें क्या बोल रहे हैं कि जब बहुत मुसलादार भारिश होती है तो इसमें क्या होता है अटालिका नही हैं यानि कि अब इन्होंने बताया बड़े लोगों के बारे में पहले बताना शुरू किया फिर वो बादल पर आएंगे जो बड़े-बड़े लोग होते हैं उन्होंने बहुत बड़े-बड़े खड़े कर रखें तो वह यह बोल रहे हैं कि यह जो बड़े-बड़े घर ह ना ये महल नहीं है ये आतंक का घर है क्योंकि ये इन घरों को लोगों को सता कर अपने लिए धनिकठा करके बनाए गए तो ये घर ये मात्र घर नहीं है ये आतंक के घर है सदा पंक पर ही होता जल विपलव प्लावन यानि पंक मतलब कीचड हमेशा कीचड पर ही क्या होता है पानी का प्रहार होता है अब कीचड से तात पर क्या है वो छोटे लोग यानि निम्न लोग दलित लोग गरीब लोग उन पर ही हमेशा क्या है वज्जरपाद ज्यादा होत प्रफल जलज से सदा जलकता नीर अब इनों ने पहली वाली लाइन बोली है यहां पर यह जल विपलौपलावन इसका मतलब है कि जो लोग छोटे होते हैं उन्हीं पर जो है इन भवनों द्वारा अत्याचार किया जाता है यहां से जो भी आतंक की लहर चलती है उससे सबसे जादा यही वर्ग तरस्त होता है फिर आते हैं अब पानी जब बरसता है आपने कभी देखा है कमल के पत्ते पर वो कभी ठैरता नहीं हमेशा वो बहकर निकल जाएगा उस पत्ते की ऊपर की बनावट ऐसी होती है कि आप उस पर पानी डालो तो जैसे हम लोग ठाली में पा शुब्द प्रफुल जलज से सदा छलकता नीर और क्या होता है अगर कमल के उपर पानी पड़ जाए तो वो निकल जाता है छलक जाता है मतलब बाहर की तरफ चला जाता है अर्थात क्या है यहाँ पर कि अगर गरीब लोगों के उपर तुम्हारा ये वर्जन होगा गर्ज की रोक शोक में भी रचा है शैशव्का सुकुमार शरीर अब जो गरीब लोगों के जो बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं बहुत ही कमज़ोर होते हैं वह जरासा भी कुछ पढ़ता है, तो तुरन्थ वह बिमार पढ़ जाते तो उन्हेने बोला जो शुक्कुमार यानि कि छोटे बच्चे होते हैं गरीबों के उनके शरीर कमशोर होते हैं लेकिन तब भी उनको कोई तकलीफ हो बिमारी हो तो वो उसमें भी मुस्कुराते ही रहते हैं रुद्र कोश है छुब्द तोश है मतलब सभी बहुत जादा ही परेशान हैं अंगना अंग में लिप्टे हैं आतंक अंक से काप रहें मतलब तुम्हारे इस गरजन से ये जितने भी आंगन हैं वो काप रहें हैं और जितने भी आतंक के भने हुए घर हैं उनमें रहने वाले इस गरजन को देख कर काप रहें हैं धनी वर्ज गरजन से बादल मतलब धनी वर्ग जो है तुम्हारे इस गरजन से डर रहा है काप रहा है तरस्त नयने उनकी आखें जो है परेशान है और वो सभी अपने मुख को ढाप रहें अर्थात यहां पर अब यह पीछे क्या करें इन्होंने बादल के माध्यम से बताया मगर इसके पीछे वो क्या कहना चारा है जब क्रांती के बादल उठते हैं यानि कि बदलाव के बादल उठते हैं तो इनसे जो निम्नवर्ग है वो पहले ही बिमार है तरस्त है लेकिन इस क्रांती में यानि कि बादल जब बरसता है तो जो बारिश होती है उस क्रांती में स अमीर लोग काप उठते हैं थर्थर कापने लगते हैं उनके घर हिलने लगते हैं वो उनकी आखों में परिशानी है और उस परिशानी से ड़के अपने मूँ को ढखने लगते हैं कि कहीं हमारे उपर ये क्रांती जो है ना कोई कहर नढ़ा दे अब इसका प्रसंग देखेंग प्रतिक मान के उसका आववाहन किया है व्याख्या क्या है कवी कहता है कि पूझीपतियों के ऊचे-ऊचे भवन मात्र भवन नहीं अप तो ये गरीबूं के लिए आतंकित करने वाले भवन हैं ये सदैव गरीबों का सोशण करते हैं वर्शा से जो बाल आती है वह सदा चरलाता है यहिजल जब कमल की पंक कड़ीं ओपर पढ़ता है तो वो अधिक प्रसन्न हो उत्ता है प्रलै से लिपी वर्ग ही प्रभावित सो रहते हे लिपी मतलब जो कारीगर वर्ग होता है वो सबसे जादा प्रभा वित हो ता है निमड़ वर करने की इच्छा अभी भी नहीं भरिये इतना दन होने पर भी उन्हें शांती नहीं है वे क्रांती की गर्जन सुनकर भैसे अपनी आखे बंद किये हुए हैं तता मूँ को छिपाए हुए कि क्रांती हो रही है बदलाव हो रहा है तो वो भी डर के मारे अपने मूँ और आखो को बंद किये हुए हैं जीन बाहू है शीर्ण शरीर है तुझे बुलाता क्रशक अधीर है ए विपलव के वीर चूस लिया है उसका सार हाड मातर ही है आधार ए जीवन के पारावार अब आखरी चंद में वो क्या बोल रहे हैं जीड बाहू शीर्ण शरीर मतलब उसके बाहू में ताकत नहीं बची है उसका शरीर कमजोर हो चुका है अभी किसके बारे में बता रहे हैं निमनवर्ग के बारे में किसान मजदूर उनके बारे में बता रहे हैं तुझे बलाता क्रशक अधिर और जो यहां का जो किसान है वो बहुत अधीर हो चुका है अब वो तुम को बुला रहा है अर्थात बादल को बुला रहा है अर्थात निम्नवर्ग बहुत ही कमजोर और सताया हुआ हो चुका है अब वो बहुत जादा अधीर है और तुम को बुला रहा है कि अब बदलाव ह ए विपलव के वीर मतलब एक रांती के वीर अरथात बादल चूस लिया है उसका सार मतलब उसका अंदर जितना कुछ था इन सभी अमीरों ने चूस लिया है अब उसके अंदर कुछ भी नहीं बचा है कि यहाँ पर निम्न वर्ग का जितना कुछ था वो सभी अमीरों ने चूस लिया है इसलिए क्रांती हो और इन सभी में कोई न कोई बदलाव आए हाड मात नहीं है आधार ए जीवन के पारावार अब उनके पास सिर्फ हाड मास ही बचा है ए बदलाव के पारावार मतलब बदलाव करने वाले बादल आ जाओ तुमको ये वर्ग बहुत ही अधीर होकर बुला रहा है अब इसका प्रसंग देखेंगे प्रस्थुत का व्यांश हमारी पाठ पुस्तक आरोव भागदों में संकलित कविता बादल राख से उद्धत है इसके रचैता महाकवी सूरिकांत्र पाठी निराला है इसमें कवी ने बादल को विपलव क्रांती का प्रतीक मान कर उसका आवाहन किया है व्याक्या क्या होगी इसकी कवी कहता है कि हे विपलव के वीर शोषण के कारण किसान की बाहें शक्ति हिन हो गई है और उसका शरीर कमजोर हो गया है वह शोषण को खत्म करने के लिए उसका सार तत्त चूस लिया है अब हड़ियों का साचा मात्र रह गया है हे जीवन दाता तुम बरस कर किसान की गरीबी दूर करो क्रांती करके शोशन को समाप्त करो तो इस तरीके से इस पूरी कविता में उन्होंने बादल को आवाहित किया है कि आईए और इस धर्ती में जो अमीर वर्गों द्वारा त्रस्तल हैं यहां के निम्न वर्ग उनके लिए इन बादलों को बुलाया जा रहा है ताकि वो लोग थोड़ी शान्ती को पा सके अब हमने ये पार्ट तो पढ़ लिया लेकिन आप लोगों को और भी सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं और भी चैप्टर्स देखने होते हैं तो उसके लिए आप लोग बहुत परिशान रहते हैं कि हम कैसे उन सब्जेक्स को ढूटे या उन चैप्टर्स को ढूटे तो उसक उपर आपके सामने यहां पर classes आ जाएंगी आप जिसवी class में है उस class को के ऊपर आप क्लिक करेंगे class क्लिक करते ही आप के सामने उस class के सभी subject आ जाएंगे अब आपको जो subject पढ़ना है उसके आगे आप वाच नाउ सब लिखा हुआ है आप जो भी पढ़ना चाहेंगे उस पर क्लिक करेंगे वाच नाउ जैसे आपने यहां पर क्लिक किया इसको क्लिक करते ही आपके सामने वो सब्जेक्ट का पूरा पेज अपेर हो जाएगा यह पेज आते ही आपके सामने chapters आ जाएंगे book आ जाएगी जितनी भी books हैं आपकी वो सब आएंगी फिर उसके अंदर के chapters आएंगे जैसे यहाँ पर book है फिर book के अंदर chapter है अब आपने पहला chapter लिया फर्स चैप्टर सपोज आपने लिया, आपने क्लिक किया, उस चैप्टर के अंदर जितने भी टॉपिक होंगे, वो आपके सान में ओपन हो जाएंगे, अब आपको जिस भी टॉपिक में डाउट है, उस टॉपिक पे क्लिक करिए, क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो